आप सबने शायद कुछ ट्रक्स के पीछे ये चेन्स लटकती हुई देखी होंगी। क्या आप लोग जानते हैं इनका फ़ंक्शन क्या है? तो इनका फ़ंक्शन होता है Static Charge को अर्थ में वापस से डाल देना। इसका मतलब ये है कि ज़्यादातर केसेस में ये जो चेन्स होती हैं वो ऐसे ट्रक्स के पीछे लगी होती हैं जो फ्लेमेबल सब्सटेंसेस को लेके जा रहे होते हैं। अब जब एक ट्रक चलता है तो उस पर Static Charge इकट्ठा हो जाता है और अगर इन केस कोई उसको छुएगा तो वो Static Charge स्पार्क प्रोड्यूस कर सकता है और बहुत बड़े-बड़े एक्सीडेंट्स हो सकते हैं क्योंकि उस ट्रक के अंदर एक फ्लेमेबल सब्सटेंस है। तो जैसे जैसे ट्रक चलेगा ये इलेक्ट्रिक चेन ज़मीन पर टकराती रहती हैं और सारा Static Charge अर्थ पर डालती रहती हैं, जिससे कि हम एक्सीडेंट से बच सकते हैं। Thank you.